नमस्कार। Deepika Padukone, वॉलीबुड की सबसे कमाऊ एक्ट्रेस, 103 से 5 करोड़ रुपए की आमदनी वाली एक्ट्रेस, 23 से 25 ब्रांड की ब्रांड एम्बेसडर, प्रचार करने वाली। एकाएक ऐसा क्या हुआ कि टेलीविजन से उसके तमाम एड्स गायब हो गए। जी हां, बात छपाक गर्ल Deepika Padukone की कर रहे हैं। 7 जनवरी को Deepika एकाएक JNU पहुंच गई और JNU छात्र संघ की अध्यक्ष आईसी घोष के साथ उसने एक तस्वीर खिंचवाई। वो तस्वीर वायरल हुई और बाइकाट छपाक चलने लगा। इससे परेशान इतनी हुई छपाक की डायरेक्टर कि उन्हें बयान जारी करना पड़ा कि JNU जाना Deepika का निजी फैसला था। उन्होंने साथ-साथ यह भी जोड़ा कि हर एक्टर, हर एक्ट्रेस, हर स्टार की अपनी एक निजी जिंदगी होती है और उसे उसकी अपनी निजी राय भी होती है। छपाक की डायरेक्टर ने अपने आप को Deepika से अलग करने की कोशिश की, लेकिन देश की जनता ने उनकी बातों को नहीं माना। छपाक फ्लॉप तो नहीं हुई, लेकिन उसकी कमाई का जो अनुमान लगाया जा रहा था वो अनुमान उस हिसाब से छपाक चल नहीं पाई। 10 जनवरी को छपाक को रिलीज होना था। माना जाता है कि उसी के प्रचार के लिए Deepika ने JNU में जो वामपंथी छात्रों का आंदोलन चल रहा था, जो फीस भी वृद्धि के नाम पर एक तरह से सीएए एनआरसी के खिलाफ था, सरकार के खिलाफ था, उस आंदोलन की हिस्सेदारी जब बनी Deepika तो Twitter पर ट्रेंड करने लगा बाइकाट छपास छपाक। और आलम ये कि 23 ब्रांड जिसके विज्ञापन करती हैं वो जानकारी के मुताबिक बाइंग एजेंसी के कार्यकारी अधिकारी ने एक निजी चैनल को सीएनएन आईबीएन के वेबसाइट के मुताबिक ये जानकारी दी कि Britannia, Good Day, L'Oreal, Tanishq jewellery, Vistara, Vistara airlines, AXIS bank समेत जिन ब्रांड की वो एम्बेसडर है, जिसकी वो ऐड करती है, जिससे वो कमाती है, उनने तत्काल प्रभाव से एक राय जारी की है, निर्देश दिया है कि उनके एडवर्टीजमेंट को फिलहाल रोका जाए। ये इसलिए क्यों, क्योंकि यदि जिस, जिस, जिस ब्रांड ने Deepika पर अपना पेमेंट कर दिया है वो उससे वापस तो नहीं ले सकती फिलहाल, क्योंकि पेमेंट कर किया जा चुका है।
लेकिन अभी अभी यदि जो जिस तरह से ज्वलंत बना हुआ है, जिस तरह से गुस्सा है Deepika के खिलाफ लोगों का, उससे उस ब्रांड पर असर पड़ेगा। जो ही जो लोग नहीं जानते हैं कि लक्स की वो एडवर्टीजमेंट करती हैं, वो तनिष्क की एडवर्टीजमेंट करती हैं, जो लोग इस बात को नहीं जानते हैं वो तो उसकी खरीदारी करेंगे, लेकिन कुछ लोग जिन्हें ये पता चलेगा कि इसकी ब्रांड एम्बेसडर Deepika है या इसकी एडवर्टीजमेंट Deepika Padukone करती हैं, तो कहीं उसके बिजनेस पे असर तो नहीं पड़ जाएगा। इसीलिए आप टेलीविजन से गायब दिख रही हैं Deepika के एडवर्टीजमेंट को। सिर्फ छपाक के ऐड के अलावा Deepika का कोई ऐड आपको सामान्यतः टीवी चैनलों पे नहीं दिखाई दे रहा है, अखबारों में नहीं दिखाई दे रहा है। जो Deepika 10 करोड़ रुपए एक फिल्म के लेती हैं, वो 8 करोड़ रुपए यूं ही किसी एडवर्टीजमेंट के नहीं लेती। इसका मतलब है कि वो एक बड़ी ब्रांड है फिल्म इंडस्ट्रीज की। इसीलिए जब उनकी डायरेक्टर कहती हैं कि हर एक्टर एक्ट्रेस की निजी जिंदगी होती है, तो ऐसा लगता है कि उनका भी अपना एक बिजनेस स्टैंड है जो परेशानी दिखा रहा है उनके अंदर कि उनकी हीरोइन ने ये बयान देकर उन्हें भारी झटका दिया है, तो तत्काल इस फिल्म से उनसे राहत ली जाए, आगे उन्हें फिल्म ना दी जाए। लेकिन इस फिल्म में जो कमाई कमज़ोर होने लगे उस पर एक तरह से नियंत्रण किया जाए। कोई भी स्टार उसकी निजी जिंदगी सिर्फ उसके चार दीवारें, उसके कमरे के अंदर उसकी पारिवारिक जिंदगी होती है। वो परिवार के साथ भी यदि बाहर निकलता है तो वो भी उसकी निजी जिंदगी नहीं होती। यदि निजी जिंदगी और इसके बयान यदि सिर्फ और सिर्फ उसकी अभिव्यक्ति के मसले होते तो ऐसे लोगों को कोई कंपनी ब्रांड एम्बेसडर नहीं बनाती, उसके ऊपर करोड़ों खर्च नहीं करती। 8 करोड़ रुपए कोई कंपनी यूं ही खर्च करके Deepika से एडवर्टीजमेंट नहीं कराती। इसका मतलब है कि Deepika के शब्दों के वैल्यू हैं, किसी अमिताभ बच्चन के शब्दों के वैल्यू हैं। इसीलिए उन ऐसे स्टार की, ऐसे पब्लिक फिगर की कोई भी बात निजी कभी नहीं होती। उनकी हर बात यदि ऐसा कुछ है, इसका मतलब यदि ये पैसे लेते हैं, इसका मतलब उनके हर शब्द में व्यापारिक हित सधे होते हैं। ऐसे समय में जब Deepika को बाइकाट करके चोट मारा गया है, ये देश के तरफ से Deepika पर आर्थिक चोट है। और Deepika पर मारा गया चोट सिर्फ Deepika पर चोट नहीं है, उन तमाम एक्टर एक्ट्रेसों के लिए है जो लोकतांत्रिक भावनाओं को नहीं समझते, नजरअंदाज करते हैं और हर चीज में कमाई और अपने एजेंडे को देखते हैं। इस बात पर कभी इस, इसकी मुहर नहीं लगाई जा सकती कि चाहे Deepika हो या कोई भी स्टार, कोई भी पब्लिक फिगर, उसकी कोई निजी जिंदगी भी होती है। उसकी निजी जिंदगी तय सी बात है, होती तो है, लेकिन उसके पारिवारिक चार दीवारियों में यदि वो बाहर निकलती हैं, यदि उनकी निजी राय, उनके सिर्फ और सिर्फ उनके, उनकी कला, उनका प्रोफेशन सिर्फ वही है, तो किसी एड एजेंसी को उन, उनसे ऐड नहीं करवाए जाने चाहिए। इसका मतलब है कि उनके शब्द की अहमियत है और इसीलिए उनके कहे हुए शब्दों के मुताबिक ही कोई एड एजेंसी उन्हें ऐड देती है और जिससे प्रभावित होकर के हम और आप लक्स साबुन खरीद लेते हैं कभी, या किसी AXIS BANK में अपना अकाउंट खोलते हैं, या फिर तनिष्क में जाकर ज्वेलरी लेते हैं। ज़रूर इसके प्रभाव होते हैं। एक महेंद्र सिंह धोनी के नाम पर एक बिल्डर ने अरबों रुपए की कमाई कर ली और सब के सब धोखे में रहे। आम्रपाली का मामला आज भी कोर्ट में चल रहा है, जिसके ब्रांड एम्बेसडर महेंद्र सिंह धोनी हैं, थे। लोग जानते हैं कि धोनी के नाम पर अरबों का लाभ उस कंपनी को कैसे हुआ जिसने आम आदमी को ठगा है। तो ये ठगे जो गए जो लोग हैं, उसमें एक बहुत बड़ी संख्या में लोग महेंद्र सिंह धोनी के नाम पर उन्होंने खरीदारी की थी। इसीलिए ये कतई नहीं कहा जा सकता कि कोई स्टार, कोई पब्लिक फिगर की जिंदगी निजी होती है। कंक्लूजन ये कि आर्थिक चोट बड़ी होती है। देश की जनता ने Deepika पर चोट मारकर Deepika के बहाने तमाम स्टार को, तमाम पब्लिक फिगर को एक मैसेज दिया है कि आप जब इस तरह की हरकतें करते हैं जिससे देश का हित जुड़ा होता है, इस डेमोक्रेटिक कंट्री में आर्थिक चोट के क्या मायने हैं, ये छपाक की डायरेक्टर और प्रोड्यूसर को समझ में आ रहा है, ये Deepika को भी समझ में आ रहा होगा। Deepika को बहुत इसलिए समझ में नहीं आएगा कि Deepika ने एक अपनी ज़िंदगी के बहुत बड़े हिस्से स्टार के रूप में बिता लिए, कमाई कर ली है। लेकिन Deepika पर मारा गया आर्थिक चोट उन तमाम एक्टर, एक्ट्रेस और पब्लिक फिगर्स को है जिनके लिए मैसेज है। ये दौर सोशल मीडिया का है और इसमें जो ट्रेंड चलता है उसमें जो आर्थिक चोट होती है उसके बड़े मायने हैं। इस सरकार ने भी भ्रष्ट लोगों को गिरफ्तार करने के बदले उसके ऊपर आर्थिक चोट मारा है। जांच एजेंसियों ने आर्थिक चोट मारे हैं। आर्थिक चोट के बड़े मायने हैं और ऐसे लोग जब घटिया राजनीति करने के लिए अपने स्टारडम का इस्तेमाल करते हैं तो उन पर आर्थिक चोट ज़रूरत, वक्त की ज़रूरत है, ताकि इस लोकतंत्र की भाषा को वो स्टारडम के नशे में भूल ना जाएं। बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे ज़रूर लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।